नमस्कार, आप देख रहे हैं हिंद भारत और मैं हूं आपके साथ योगेश शर्मा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मंत्रिपरिषद में बुधवार को विस्तार और फेरबदल संपन्न हो गया, जहां इसमें 36 नए चेहरों को शामिल किया गया है, जबकि सात वर्तमान राज्य मंत्री को पदोन्नत कर मंत्रिमंडल में शामिल किया गया है, जिसमें आठ नए चेहरों को भी कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया गया है। आपको बता दें कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने राष्ट्रपति भवन के दरबार हॉल में आयोजित एक समारोह में मंत्रिपरिषद में शामिल किए गए सभी तिरालीस सदस्यों को पद व गोपनीयता की शपथ दिलाई। इन सभी मंत्रियों को विभाग का बंटवारा भी दिया गया है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी के अलावा उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू, लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, प्रमुख रक्षा अध्यक्ष जनरल बिपिन रावत सहित कई अन्य गणमान्य व्यक्ति इस अवसर पर मौजूद थे। प्रधानमंत्री के रूप में मई 2019 में सत्तावन मंत्रियों के साथ अपना दूसरा कार्यकाल आरंभ करने के बाद प्रधानमंत्री मोदी ने पहली बार केंद्रीय मंत्रिपरिषद में फेरबदल व विस्तार किया है। तो चलिए आपको बताते हैं किस मंत्री को कौन सा मंत्रालय, कौन सा विभाग और कौन सा पोर्टफोलियो मिला है। राजनाथ सिंह को रक्षा मंत्रालय मिला है, अमित शाह को गृह मंत्री और सहकारिता मंत्रालय मिला है, नितिन गडकरी सड़क परिवहन और राजमार्ग के मंत्री ही रहेंगे। नरेंद्र सिंह तोमर को कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय मिला है, एस जयशंकर को विदेश मंत्रालय मिला है, अर्जुन मुंडा जनजातीय मामलों का मंत्रालय मिला है, स्मृति ईरानी को महिला एवं बाल विकास मंत्रालय मिला है और स्वच्छ भारत मिशन भी वो देखेंगी। पीयूष गोयल को कपड़ा मंत्रालय और उपभोक्ता कल्याण मंत्रालय के अलावा वाणिज्य मंत्रालय मिला है। धर्मेंद्र प्रधान को शिक्षा, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय मिला है। प्रहलाद जोशी को संसदीय मामलों के मंत्रालय, कोयला एवं खनन मंत्रालय मिला है। नारायण राणे लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्रालय संभालेंगे। sarbananda sonowal को बंदरगाह, जहाजरानी और जलमार्ग और आयुष मंत्रालय मिला है। मुख्तार अब्बास नकवी को अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय मिला है। वहीं डॉक्टर वीरेंद्र कुमार को सामाजिक न्याय एवं सशक्तिकरण मंत्रालय मिला है। गिरिराज सिंह को ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्रालय मिला है। jyotiraditya scindia को नागरिक उड्डयन मंत्रालय मिला है। रामचंद्र प्रसाद सिंह को इस्पात मंत्रालय, अश्विनी वैष्णव को रेल, आईटी और संचार मंत्रालय मिला है। पशुपति कुमार पारस को खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय मिला है। किरण रिजिजू को कानून मंत्रालय मिला है। वहीं इसके अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पास कार्मिक, लोक शिकायत और पेंशन, परमाणु ऊर्जा विभाग और अंतरिक्ष विभाग सभी महत्वपूर्ण नीतिगत मुद्दे और सभी अन्य विभागों का प्रभार है, वो किसी भी मंत्री को नहीं दिए गए हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहें हिंद भारत, आपकी अपनी आवाज़।
देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें हमारा चैनल हिंद भारत और लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।